आज के हमारी वीडियो ने वाली है तो मैं सबस्पहले आपको बता देना चाहूंगा कि लोवर बैक बेन किस कारण से हमारी मुझी पर होता है तो जैसे कि हमारा अत्य अधिक बजन का उठा लेना या फिर हमारा एक ही स्थिति में काफी देर तक बैठे लेना गलत तरीके से या फिर हमारा गलत तरीके से सोना जिसमें हम कंवर्टेबल नहीं है उन्हीं को सुभी को देखते हो है आज आज आपको कुछ आसन के बाले कर लेना है कुछ इस तरह से कि असपशे अब सास को छोड़ दोए है अपने लेफ़् एंट से रांट को घृप कर लेना है लेफ्ट लेग आपका सिदा रहें है यासे कमर को मूर ना है आपको पीछे की और दीख रहा है जितना आ इस पामेंग पृष्ट कर सकते हैं है इस आपको 15-20 सेकिट करना है दोनों साइड करना है लेट और राइट दो दो बाहर आपका आसन हो जाए तब आपको इसको धीने से छोड़ देना है अभी हम यहां से अपना दूसरा आसन करेंगे फुजांगासन तो उसमें हम लेख जाएंगे कुछ इस तरह से पेटके बर पीछ आपको के पास में रखें अब सास को भड़ें सास को भड़ें के बाद में दीरे से बोड़ी को उठाएं कमर को मोड़ें को फील करते हुए इस आसन को भी आपको 15-20 से करना है दो से तीन बार जब आपकी सास छुपने लग जाए तब धीरे दीरे वापस निच्छा जल से दिरे बार करना है जब सास चुपने लग जाए तब धीरे धीरे दीरे. वाफ़र्स समाने इस्तिती में आ जाए लेट जाए और इस आसन के बाद में आपको गढ़ना है बाद असन गीवे से आपको इस आसन में आ जाना है और यहां पर 30-40 सेकेंड आपको रूपना है इसके साथ मैं आपको कहना चाहूँगा अगर जो आपकी कोई रिसेंटली अभी सर्चिरी हुई है तो कोई भी आसन को ना करें और जब भी आप योगा करें तो किसी योग गुरू की झाल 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 झाल